Hey guys, welcome back to the channel Study Portal. Study Portal पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में सबसे खास बात यह है कि UPSC Vice Principal की इंटरव्यू डेट अनाउंस हो चुकी है, जिसका लगभग एक साल से इंतजार हो रहा है, क्योंकि यूपीएससी का एग्जाम काफ़ी टाइम पहले हुआ है और उसके बाद इंटरव्यू की डेट का अच्छा खासा लंबा इंतजार हुआ। बीच में यूपीएससी की तरफ से मेल भी आई, डॉक्यूमेंट्स भी लिए गए, तब लग रहा था कि अभी हो जाएगा इंटरव्यू, अभी हो जाएगा, लेकिन अब जाके फाइनली यूपीएससी की तरफ से ऑफिशियल नोटिस आ चुका है। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कब है इंटरव्यू की डेट्स। आप भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपकी डेट कब है इंटरव्यू की। ये इस डेट को यानी कि 24 नवंबर आज के दिन ये नोटिस जारी हुआ है। अगर आप UPSC Vice Principal के लिए मॉक इंटरव्यू बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे इस हेल्पलाइन नंबर पर हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। Study Portal Academy आपको आप डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा और वहां पर आपको पूरी अपडेट्स मिल जाएगी। तो डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन डीओई की तरफ से जो वैकेंसी थी जिसको कि यूपीएससी ने कंडक्ट किया एग्जाम को Vice Principal के लिए, टोटल 131 के लिए था ये, ten oblique twenty two advertisement number था इसका। तो अभी अगर हम बात करें कि जो भाई कैंडिडेट्स सेलेक्टेड हैं फॉर द इंटरव्यू, शॉर्टलिस्टेड हैं, उनका जो इंटरव्यू होगा तो दो सेशन के अकॉर्डिंग आपको रिपोर्टिंग करनी है। जैसे फोरनून सेशन में जो है नाइन ओ क्लॉक तक आपको पहुंच जाना है और आफ्टरनून सेशन में ट्वेल्व ओ क्लॉक तक। तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं कि एक दिन में दो इंटरव्यू, एक, एक दिन में काफी सारे इंटरव्यू है जो हम लास्ट में लिस्ट में देखेंगे। ये आपके सेशन के अकॉर्डिंग है कि जो फोरनून सेशन है वो नाइन ओ क्लॉक तक रिपोर्ट कर दें, जो आफ्टरनून सेशन है वो ट्वेल्व ओ क्लॉक तक यूपीएससी ऑफिस धौलपुर हाउस, जहां पर Principal के इंटरव्यू हुए थे, सेम वहीं पर आपको जाना है, शाहजहां रोड न्यू दिल्ली पर होंगे। आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या कैरी करने हैं, आपको सभी अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स कैरी करने हैं, प्लस एक फोटोकॉपी यहाँ पे बोला गया है, आप दो साथ में जरूर लेके जाइएगा। ऑल ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाने हैं, सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी भी लेकर जानी है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस के आपके डॉक्यूमेंट्स, एक्सपीरियंस का documents, age proof, community PH certificate, equivalence, जो भी सर्टिफिकेट होंगे ना, जो भी आपने अपना यूपीएससी का जब इंटरव्यू फॉर्म फिल किया था उस टाइम पर जो भी दिए होंगे वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर ही जाने हैं। इसके लिए आपको एक अटेस्टेड फॉर्म होगा, वो भी आपको जो है फिल करना है अलोंग विद योर फोटोग्राफ्स। और आप टीए बिल भी फिल कर सकते हैं अपने ट्रैवल अलाउंस के लिए अगर आप आउट स्टेशन कैंडिडेट है तो। तो जो भी डेट टाइम दिया गया उसके अकॉर्डिंग आपको पहुंच जाना है। एक फोटोकॉपी यहाँ पर बोला गया, I will सजेस्ट कि आप दो लेकर जाना। और आपके पास जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म होगा ना, ओरा फॉर्म, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, वो भी आपको यहाँ पर लेकर जाना है। जब आपने फॉर्म फिल किया होगा तब आपने भरा था, वो भी आपको लिख के ले जाना है। इंटरव्यू की डेट में अब कोई चेंज नहीं होगा, ये फाइनल डेट है। तो लिस्ट ऑफ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर दी गई है कि आपको अपना टेंथ का सर्टिफिकेट, जो भी एजुकेशन के सर्टिफिकेट है वो आपको सारे कैरी करने हैं यहाँ पर, इंक्लूडिंग डेट ऑफ बर्थ के लिए, जो कि आपके टेंथ ऑफ सर्टिफिकेट से काम हो जाएगा। एसेंशियल क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के जितने भी डॉक्यूमेंट्स होंगे, डिग्री होगा, सर्टिफिकेट होगा, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होगा, वो आपको कैरी करना है।
इसके अलावा एक फॉर्म होता है, वो आपको प्रेस्क्राइब फॉर्म में दिया होगा, एक सर्टिफिकेट्स जो भी हैं आपके, जितने भी सर्टिफिकेट वो एक फॉर्मेट में होने चाहिए। Caste certificate S C S T OBC अगर आपने क्लेम किया है तो वो भी आप यहाँ पर लेंगे। एक डिक्लेरेशन दी गई है प्रेस्क्राइब फॉर्म में, वो आपको जो है फिल करना है। और फिजिकल हैंडीकैप है तो उसका भी एक प्रोफॉर्मा है, उसी फॉर्मेट में वो होना चाहिए। कैंडिडेट जिन्होंने क्लेम किया है अपने नेम चेंज के लिए तो उसके लिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि मैरिज, री मैरिज के केस में, डिवोर्सी के केस में, change of name both male and female, तो वो आप यहाँ पर डिटेल में पढ़ सकते हैं। इसके लिए आपको डिटेल वीडियो भी मिल जाएगी। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप बेझिझक कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन जो है उसके लिए अगर आपने अप्लाई किया है तो उसके लिए आपके पास रेलिवेंट डॉक्यूमेंट प्रोवाइड होने चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। क्या प्रोसीजर है, टर्म्स एंड कंडीशन क्या है कि आपकी सबसे पहले तो देखो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है जब भी आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो उसमें आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, सर्टिफिकेट्स हैं, जो भी है आपको वो देने होते हैं, आपको साइन करना होता है अटेंडेंस सीट्स में। और कोई भी ऑनलाइन एप्लीकेशन अगर आपकी गलत पाई जाती है तो आपका कैंडिडेचर वहीं रिजेक्ट हो जाता है, आपको इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया जाता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सबसे पहला स्टेप है, ठीक है, तो वो आपका क्लियर होना चाहिए। तो डॉक्यूमेंट्स आप बहुत ही अच्छे से अपने कैरी करें ताकि जब भी जरूरत पड़े तो आप आराम से उसको दे सकें, ठीक है। तो एक इस तरीके से नहीं कि कोई डॉक्यूमेंट्स कहीं है, कोई डॉक्यूमेंट्स कहीं है, एक प्रॉपर फॉर्मेट में उन डॉक्यूमेंट्स को रखें ताकि आपको भी आसानी रहे और आपको भी जो है नर्वसनेस ना हो, क्योंकि आपको इंटरव्यू देना है उसके बाद, तो एक काम रहे, पेशेंस रहे, तो वो उसके लिए जरूरी है कि आप पहले अपने डॉक्यूमेंट्स को अच्छी तरीके से अरेंज करके रखें। Commission from any examination or selection held by them central government for the employment under them, तो ये स्पेसिफाइड पीरियड है इनके लिए। तो जो भी गवर्नमेंट अगर मिलता है कि आपका कोई भी डॉक्यूमेंट कम है तो आपका इंटरव्यू उसमें आगे नहीं होगा, आपका कैंडिडेचर वहीं पर डिबार कर दिया जाएगा, ठीक है। आपको जो है एक अटेस्टेशन फॉर्म है वेबसाइट पर, वो आपको फिल करना है, अपना रिसेंट पासपोर्ट साइज उसमें लगाना है, फोटो, और जो भी फॉर्म्स दिए गए हैं वो फॉर्म फिल करने हैं और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाने हैं। साथ ही साथ आपको जो है अपना एक अटेस्टेड फोटोकॉपी भी लेकर जाना है। टू आइडेंटिकल फोटोग्राफ आपके पास होना चाहिए, self sign on the front and mentioning your roll number और date of interview, name of the post back on this, ठीक है। तो जो फोटो आपके पास होगा उसमें आपको क्या करना है, आगे तो आपको साइन कर देना है, सेल्फ अटेस्ट कर देना है, और उसके फोटोग्राफ के पीछे आपका रोल नंबर, इंटरव्यू की डेट क्या है और आपका नेम क्या है पोस्ट का, वो आपको उसके ऊपर लिख देना है। तो upper half of the photograph वो यूटिलाइज किया जाएगा आपका रोल नंबर या बाकी डिटेल्स लिखने के लिए, नीचे वाला आपको छोड़ना है, तो पूरे में फिल नहीं कर देना, ऊपर फर्स्ट हाफ में ही लिखना है, ठीक है। इन सब चीजों का ध्यान रखना। अच्छा, जब Principal का इंटरव्यू हुआ था तो काफी सारे लोगों को ये डाउट था कि हम क्या-क्या चीजें लेकर जा सकते हैं। जैसे आपने कोई बुक पब्लिश की हो या आपने रिसर्च में कोई अच्छा काम किया है या आपके पास कोई सर्टिफिकेट्स है, आपको लगता है कि ये इंटरव्यू में क्वेश्चन आएगा तो मुझे सर्टिफिकेट्स दिखाने पड़ेंगे, या उससे रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन है तो वो आप साथ में लेकर जा सकते हैं। जैसे बुक्स है, पब्लिकेशन है, मैन्यूस्क्रिप्ट्स है, ये सब आप जो है लेकर जा सकते हैं, आपकी थीसिस लेकर जा सकते हैं। तो इनका बहुत ही बड़ा रोल है। अगर आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है तो आप इसको अपने इंटरव्यू के आंसर के साथ साथ इन चीजों को शो कर सकते हैं, एक प्लस पॉइंट होगा। तो ये जो डाउट है ये भी आपका यहाँ पर क्लियर हो गया, क्लियरली मेंशन है, क्योंकि Principal में क्लियरली मेंशन नहीं था। तो फर्स्ट डे पर जब बच्चे गए थे उन्होंने बोला था और फिर ये बाद में अब क्लोज में भी ऐड हो गया है Vice Principal के लिए, तो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, तो इसको जरूर से कैरी करें। ये हम अपने यूपीएससी जो भी Vice Principal से रिलेटेड इंटरव्यू बनी है वीडियोस, उसमें भी हमने डिस्कस किया है काफी बार। कैंडिडेचर आपका प्रोविजनल होगा जब तक आपके इंटरव्यू का रिजल्ट नहीं आता, ऑब्वियसली आपका सिलेक्शन नहीं माना जाएगा, ये सिर्फ एक आपका सिलेक्शन प्रोसेस का ही एक पार्ट रहेगा। तो जो भी आपका इंटरव्यू के लिए बुलाया गया तो ये डजेंट गारंटी कि आपका सिलेक्शन होगा ही होगा, क्योंकि एक नंबर ऑफ, uh, कैंडिडेट्स बुलाए जाते हैं पर पोस्ट के अकॉर्डिंग, तो ये आपका एक सिलेक्शन का जो है पोस्ट है। Uh, does not defer traveling or other expenses of called for the interview, only the outstation candidate called for interview are paid contribution. तो जो भी आउटस्टेशन कैंडिडेट होंगे वो अपना टीए बिल सबमिट कर सकते हैं, अपना ट्रैवल अलाउंस के लिए क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से रेल फेयर कैसे क्लेम करना है वो सारी डिटेल्स यहाँ पर दी गई है। तो अगर आपका टीए क्लेम करना है तो आप टीए भी अपना यहाँ पर क्लेम कर सकते हैं। आपको अपना लेटर ऑन अराइवल रिपोर्ट, ये पूरी टिकट विकेट भी आप अपने साथ रखिएगा। During the months of December to February weather of Delhi is cold, so candidate advice to equip themselves adequately. तो वेदर के बारे में भी आपने इन्फॉर्मेशन दे दी है। आप मोबाइल फोन या अदर इलेक्ट्रॉनिक गैजेट जो है वो यूपीएससी में पूरी तरीके से बैन है, तो आप मोबाइल फोन को अवॉइड करें, ये यहाँ पर सलाह दी गई है, ठीक है। अ, इसमें इंटरव्यू शेड्यूल की अब अगर हम बात करें तो इंटरव्यू जो आपके स्टार्ट हो रहे हैं दोस्तों वो हो रहे हैं इलेवेंथ ऑफ दिसंबर से, ठीक है। इलेवेंथ दिसंबर से आपके इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएंगे। तो one two three four five six, six, अ, यहाँ पर हो गया अपना एटीन और ट्वेंटी वन, तो टोटल ट्वेंटी वन फर्स्ट में है। उसके बाद आपके यहाँ पर जितने भी हैं सिक्सटी, एटीन, एटीन का जो है स्केड्यूल रखा गया है। ट्वेंटी फोर, अ, ट्वेंटी वन सुबह लिए गए हैं और एटीन जो कैंडिडेट्स हैं वो आफ्टरनून शिफ्ट में हैं। तो इन ट्वेंटी वन को नाइन ओ क्लॉक रिपोर्ट कर देना है और ये जो, अ, एटीन है इनको ट्वेल्व ओ क्लॉक में रिपोर्ट कर देना है। सो इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन को इंटरव्यू नहीं है, फिर देन सेवनटीन को भी नहीं है। एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू दिसंबर तक आपके जो भी सारे एग्जाम हैं वो आपके यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे, आपके इंटरव्यू यहाँ तक खत्म हो जाएंगे। यहाँ पर ट्वेंटी टू दिसंबर आपका लास्ट इंटरव्यू रहेगा। तो all the very best for all of you और अपना अच्छे से इंटरव्यू दे दीजिएगा। और Study Portal Academy आपको आप डाउनलोड कर सकते हैं, काफ़ी सारी वीडियोस भी आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे रिगार्डिंग द टिप्स, वो भी हम अपलोड करने की कोशिश करेंगे। एक बार फिर से all the very best to all of you.